नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक और बहुत बड़ी अपडेट के बारे में हम बात करेंगे। ये बड़ी अपडेट आ रही है AIIMS NORCET की तरफ से। जैसे कि आप सभी को पता है AIIMS NORCET का एग्जाम हो चुका है और उसका रिजल्ट भी 2 दिन बाद यानी कि 26 को डिक्लेयर होने वाला है। 26 को फाइनली इसका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा, लेकिन किसी को ये तक पता नहीं था कि इसमें कितनी क्या वैकेंसीज आने वाली है। तो आज फाइनली AIIMS ने ये जो सीट पोजीशन की जो नोटिफिकेशन थी वो आज फाइनली अपलोड कर दी है। तो आप इसकी जो PDF है वो ऑफिशियल वेबसाइट से ले सकते हैं, अदरवाइज़ आपको हमारे ऐप के ऊपर मिल जाएगी। ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से आप इसका नोटिफिकेशन ले सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लेना, ताकि आपको जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आई वैसे ही आपको अपडेट जल्दी से मिल जाए। तो लेटेस्ट जो भी अपडेट होगी वो आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल से मिलती रहेगी। चलिए देखते हैं कितने क्या वैकेंसीज AIIMS ने यहाँ से निकाली है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि टोटल यहाँ पे 4000 प्लस पोस्ट आ चुकी है। मतलब AIIMS की तरफ से 4000 प्लस पोस्ट का जो नोटिफिकेशन है वो आज रिलीज कर दिया गया है। तो 4000 प्लस कैंडिडेट्स को यहाँ पे जॉब मिलने वाली है। रिजल्ट आपका 2 दिन बाद डिक्लेयर हो जाएगा, जैसे ही अपडेट आएगी वैसे ही आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल से मिल जाएगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ही लेना और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर कर देना। चलिए देखते हैं अलग अलग AIIMS में कितने कितने वैकेंसीज निकाली गई, वो सारी चीज़ यहाँ पे इस रोस्ट में मेंशन कर रखी है। तो मैं आपको एक AIIMS की बता देता हूँ, बाकी आप देख लेना, यहाँ से सारी चीज़ें आपको विजिबल हो जाएगी अच्छे से। देखिए यहाँ पे ये 1 सितंबर 2022 को ही बना लिया गया था, लेकिन इन्होंने आज फाइनली डिक्लेयर कर दिया है। देखिए यहाँ पे AIIMS भोपाल, यहाँ पे अलग अलग 17 जो इंस्टीट्यूट है उनके नाम दे रखे हैं इधर, और यहाँ पर कैटेगरी वाइज पूरा डिवाइडेशन कर रखा है। देखिए यहाँ पे general category, female, male and female and male PWBD and total, इस प्रकार से अलग अलग सारा डिवाइडेशन इस रोस्टर में इन्होंने मेंशन कर रखा है। देखिए जनरल की AIIMS भोपाल में फीमेल्स की रहने वाली है 33 पोस्ट, मेल्स की रहेगी यहाँ पे 8 पोस्ट, टोटल यहाँ पे 41 पोस्ट आने वाली है। यानी कि 41 जो कैंडिडेट होंगे वो जनरल कैटेगरी के यहाँ पे लिए जाएंगे, जिनमें इस प्रकार से ये रोस्टर इन्होंने बताया है। आगे देखिए OBC NCL की females 22, male 5 and total 27, female PWBD and male PWBD की यहाँ पे जनरल के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है एंड OBC के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है, SC के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है, ST के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है, EWS के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है। लेकिन इन्होंने रिजर्व रखी है कि अगर कोई भी आते हैं तो इनको फिर भी 4 पोस्ट जो है वो इनसे ले ली जाएगी। फीमेल की 3 होगी एंड मेल की 1 होगी, जो भी होगा उनकी यहाँ से ले ली जाएगी। मतलब 4 पोस्ट इन्होंने आगे बताया भी है। ओके, देखिए यहाँ पे OBC के टोटल जो है 27 पोस्ट यहाँ पे रहेगी AIIMS भोपाल में। SC की फीमेल्स की 12 है, मेल की 3 एंड टोटल 15 यहाँ पे पोस्ट SC category की रहेगी, ST category की फीमेल्स की 6 एंड मेल की 1, टोटल यहाँ पे 7 पोस्ट ST category की रहने वाली है। इसी प्रकार से EWS में 8 फीमेल्स होंगी एंड 2 मेल होंगे, टोटल 10 पोस्ट EWS category की होगी। इस प्रकार से मतलब टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे 100 पोस्ट AIIMS भोपाल में ली जाएगी, यानी कि जो NORCET से सेलेक्ट होंगे उनमें से 100 कैंडिडेट AIIMS भोपाल में लिए जाएंगे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा रोस्टर आपको दिया हुआ है, अच्छे से विजिबल हो जाएगा। आप यहाँ पर स्टॉप करके भी आप देख सकते हैं अलग अलग AIIMS वाइज। यहाँ पे टोटल 17 AIIMS दे रखे हैं। 17 AIIMS में जो भी है सारे के सारे की आप जो भी कैटेगरी वाइज डिवाइडेशन कर रखा है वो आप अच्छे से विजिबल कर सकते हैं, अच्छे से देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब भी नोटिफिकेशन आता है तो ये चीज़ आप ज़रूर देखते होंगे कि सबसे ज़्यादा पोस्ट कहाँ पर निकाली गई है। तो वो चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, सबसे ज़्यादा पोस्ट कहाँ पर निकाली गई है। एक तो निकाली गई है AIIMS विजयपुर जम्मू के अंदर, जहाँ पर 400 पोस्ट निकाली गई है, और दूसरा है AIIMS पटना, जहाँ पर 400 पोस्ट निकाली गई है। सबसे पहले जो घटना हुई थी 80-20 की, वो घटित हुई थी AIIMS पटना से, यानी AIIMS पटना ने शुरुआत की थी 80-20 का ये कीड़ा। और ये 80-20 का कीड़ा मेरे को लगता है कि अदर और भी जो भी प्रोफेशनल है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी होती है, चाहे RBI हो, जैसे कि अभी एक दो दिन पहले एक जो लेटर घूम रहा था उसके हिसाब से लग रहा था कि मेल और फीमेल जो भी कैंडिडेट्स है या फिर जो भी वहाँ पे जॉब कर रहे हैं उनकी लिस्ट वगैरह मांगी जा रही थी। उसके अकॉर्डिंग लग रहा था कि जैसे 80-20 ये भी करने वाले हैं। और अभी नए AIIMS के डायरेक्टर बने हैं न्यू दिल्ली के, वो भी ESIC से आए हैं, पीडियाट्रिशियन है, तो वो भी हो सकता है कि कहीं ESIC में 80-20 ना लगा दे। भगवान से दुआ यही करते हैं कि 80-20 ना हो। ये रणदीप गुलेरिया जी ने जो भी किया है वो सरासर गलत किया है, बहुत गलत किया है, बहुत से बेरोज़गारों को और बेरोज़गार बना दिया है। तो मतलब बेरोज़गार तो बढ़ते ही जाएंगे, जैसे जैसे नर्सिंग करके पास आउट होंगे वैसे वैसे बेरोज़गार बढ़ते जाएंगे। बाकी जो 4 इंस्टीट्यूट और बचे हैं उनकी भी मैं लिस्ट आप लोगों को दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, टोटल जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं उनमें मेल की टोटल AIIMS की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, मेल की होगी 274 पोस्ट और फीमेल्स की होगी 1130 पोस्ट। इसी प्रकार से यहाँ पे PWBD और जो फीमेल्स और मेल्स है उनकी कुछ इस प्रकार से रहेगी, अलग अलग AIIMS में है। तो यहाँ पे टोटल जनरल जो जनरल कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनकी 1495 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। OBC के कैंडिडेट्स की यहाँ पे टोटल 973 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। वैसे ही SC category के 539 पोस्ट होगी, 263 ST category की होगी और जो EWS है उनकी 466 पोस्ट यहाँ पे कम्प्लीटली रहने वाली है। टोटल पोस्ट की बात करें तो 3736 पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है टोटल 17 AIIMS की तरफ से। अभी 278 पोस्ट रिमेनिंग है जो अदर जो 4 सेंट्रल इंस्टीट्यूट है उनके अंदर है। इस प्रकार से आपकी जो टोटल पोस्ट हो जाएगी वो 4000 प्लस हो जाएगी। तो मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ।
ये दोस्तों वो 4 इंस्टीट्यूट जिनमें और वैकेंसीज यानी कि जो वैकेंसीज AIIMS NORCET की तरफ से लेने वाले हैं, इनको भी क्या चाहिए 80-20, 80-20 के बेसिस पे इनको भी चाहिए। 4 जो सेंट्रल गवर्नमेंट और बच गए हैं उनके भी देख सकते हैं यहाँ पे। RML hospital से टोटल 215 पोस्ट निकाली गई है, सफदरजंग टोटल 42 पोस्ट निकाली गई है, KSCH total 16 post निकाली गई है एंड LHMC 5 post. तो इस प्रकार से 278 पोस्ट ये भी AIIMS NORCET से ही लेने वाले हैं। तो रिजल्ट आप लोगों का 2 दिन में डिक्लेयर हो जाएगा, यानी कि मंडे को आपका फाइनल रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर हो जाएगा। जैसे ही डिक्लेयर होगा मैं आप लोगों को अपडेट हमारी इस यूट्यूब चैनल से दे दूंगा, तो आप सभी लोग वहां से चेक कर लेना। तो आप लोग अपने फ्रेंड्स को वीडियो के लिंक को शेयर जरूर कर देना ताकि उन्हें भी इस वैकेंसीज़ के बारे में पता चल सके कितने क्या वैकेंसीज निकाली गई है। बाकी अब बात करते हैं एक कट ऑफ के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट्स बोलते रहते हैं कि सर कितनी क्या कट ऑफ रह सकती है। देखिए अलग अलग कट ऑफ बताएंगे आप, जो भी यूट्यूब पे आप देखेंगे कोई कहेगा 108 रहेगी, तो कोई कहेगा 120 रहेगी, कोई कहेगा नहीं नहीं सिर्फ 100 ही रहेगी। देखिए अलग अलग वेरिएशंस बताने वाले हैं सभी, तो इससे बेटर है मैं तो ये मानता हूँ कि जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है, जो आपका फाइनल रिजल्ट होता है, वहीं आपकी कट ऑफ होती है। ओके, तो उस पर विश्वास कीजिए। बाकी ये जो कट ऑफ देख के आपको कोई कुछ ना तो हासिल होने वाला है। आपको मैंने कह दिया कि 120 रहने वाली है, तो कौन सी आपके पास में आंसर की है जो आप उठा के चेक कर लोगे कि मेरे 120 आ रहे हैं। तो इन चीज़ों से आप दूर रहे। जो आपका फाइनल रिजल्ट होगा वहीं आपकी फाइनल कट ऑफ होगी, तभी आपको फाइनल कट ऑफ का उसी के साथ में पता चल जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.